उनके लाख बार कहने पर भी मैंने नया फ़ोन नहीं लिया। पर जब ज़रूरत लगी तो पापा नहीं रहे मेरे पीछे पड़े रहने के लिए, मुझसे जिद करने के लिए, मेरे साथ फ़ोन लेके जाने के लिए। पापा के इंतकाल के बाद कई महीनों तक मैं उसी फ़ोन को इस्तेमाल कर रहा ज़रूरत लग रही थी, पर मैं फ़ोन बदलना नहीं चाहता था। This performance is not for you all, it's for someone on heavens above. कुछ बच्चे होते हैं ना, एकदम आलसी किस्म के, बचपन में पानी का एक ग्लास तक उठा के नहीं रखते। मम्मी जो बड़े प्यार से बोलती है दोस्तों के सामने कि बेटा सब्जी का थैला उठा दो, तो अकड़ से बोलते हैं नहीं, क्योंकि भाई दोस्तों के सामने इमेज खराब हो जाएगी। संडे को पापा घर पे कोई काम ना दे दे, उसके डर से सुबह सुबह निकल जाते हैं खेलने। ये कुछ बच्चे हूं मैं। तो बात है फ्लैशबैक की। टेंथ तो जैसे तैसे करके बिना सेलफोन के निकाल लिया, पर अब बात थी कॉलेज की। और भाई अब कॉलेज में तो चाहिए सेलफोन, क्योंकि जो सेलफोन है ना, कोई साधारण सा यंत्र नहीं, बहुत ही अद्भुत यंत्र है। ये आपको दोस्तों और लड़कियों के सामने स्टाइल और स्टेटस दोनों एक साथ दे देता है। तो बस क्या, एक हफ्ते तक मम्मी को किचन में मदद की, पापा के पैर दबाए, घर के वो सारे काम कर दिए। बस अब बाथरूम साफ करना रह गया था, उसके पहले पापा फोन के लिए मान गए। हम दुकान पहुंचे, मैंने फोन सेलेक्ट किया और जितनी मासूम शक्ल बना सकता था वो बना दी, और पापा की तरफ देखा और कहा, पिताश्री वो वाला। पापा ने तराजू के एक साइड रखी मेरी मासूमियत और मार्क्स, दूसरे साइड रखी मेरे फोन का बजट, और फिर बताया कि मुझे कौन सा फोन मिलेगा। अब भले ही वो मेरा पसंद किया हुआ फोन नहीं था, पर मुझे चल रहा था, भाई फोन चाहिए था एंड में। हम वहां से निकले और मैंने उस खुशी की सेलिब्रेशन की बगल के रेस्टोरेंट में। मैं डोसा खा रहा था और मेरे चेहरे की मुस्कुराहट को देख पापा अपना पेट भर रहे थे। साथ में थी एक कप चाय। उस दिन ना दो शुरुआतें हुई, मेरी टेक्नोलॉजी से और हमारे इस सेलिब्रेशन की। साल दर साल जब भी मैं नया फोन लेता, पापा हमेशा मेरे साथ होते। सेलिब्रेशन हमारा वही रहता, वही मैं, वही पापा, वही डोसा और एक कप चाय।
ये वक्त ना मुंबई की फास्ट लोकल की तरह होता है। जैसे रफ्तार पकड़ता है, कुछ ना कुछ कोई ना कोई छूट ही जाता है। पापा इस टेक्नोलॉजी की रफ्तार को पकड़ नहीं पाए। उनके लिए बड़ा, छोटा, सस्ता, महंगा फोन फोन ही था, पर वो हमेशा मेरे साथ आते। सबसे पहले मैं फोन पापा के हाथ में देता, वो फोन को देखते, मुस्कुराते और कहते मुझसे, फोन अच्छा लिया है। फास्ट फॉरवर्ड टू 2020, पांच साल हो गए थे एक ही फोन इस्तेमाल कर रहा। पुराना हो गया था पर चल रहा था। जब भी प्रॉब्लम आती पापा मुझे देखकर बोलते, नया क्यों नहीं ले लेता? और मैं बोलता, जरूरत क्या है। उनके लाख बार कहने पर भी मैंने नया फोन नहीं लिया। पर जब जरूरत लगी तो पापा नहीं रहे मेरे पीछे पड़े रहने के लिए, मुझसे जिद करने के लिए, मेरे साथ फोन लेके जाने के लिए। पापा के इंतकाल के बाद कई महीनों तक मैं उसी फोन को इस्तेमाल कर रहा। जरूरत लग रही थी पर मैं फोन बदलना नहीं चाहता, क्योंकि वो फोन वो आखिरी बार था जब मैं अपने पापा के साथ कोई फोन लेने गया था। वो आखिरी याद। यादों की अहमियत तब नहीं होती जब इंसान चले जाता है। उनकी अहमियत तो तब होती है जब आपको एहसास हो कि आप उस जैसी एक और नई याद नहीं बना सकते। पापा के इंतकाल के बाद कई महीनों तक वो इस्तेमाल करने के बाद मैंने ज़रूरतों को एहसासों के आगे रखा और ख़रीद लिया फ़ोन। इस बार ना कांच से बनी वो दुकान थी, ना चारों ओर सेल फोन्स। मैं था एक बंद अंधेरे कमरे में और मेरा लैपटॉप। अमेजॉन पर गया, बाय नाउ का बटन दबाया और ख़रीद लिया फ़ोन। इस बार सेलिब्रेशन भी नहीं था। इस बार मैंने सिर्फ टेक्नोलॉजी को अपग्रेड कर लिया। कुछ दिनों बाद जब फ़ोन आया, मैंने सबसे पहले वो बॉक्स को बिना खोले पापा की तस्वीर के सामने रख दिया और देखता रह गया। कुछ देर बाद पता नहीं कब मेरी आंखों से आंसू छलक पड़े। उनके इंतकाल के बाद वो पहली बार था जब मैं रो रहा था। कुछ देर बाद जब आंसू पोंछे, एक छोटी सी सही पर एक मुस्कुराहट आ पड़ी और एक बहुत बड़ा यकीन, यकीन इस बात का कि पापा खुश तो होंगे बहुत कि उनका बेटा आगे बढ़ रहा है, जिंदगी फिर से जी रहा है, क्योंकि वो कभी नहीं चाहते होंगे कि उनकी यादें मेरी उड़ान को रोक ले। और बहुत बड़ा यकीन इस बात का कि फलक के उस पार बैठे गर्मा गर्म चाय की चुस्कियां लेते हुए मुस्कुरा तो रहे होंगे मेरे पापा और कह रहे होंगे कि फोन अच्छा लिया है। Thank you.